तेजी का मूड तो है और सर ये हफ्ता कितना बढ़िया रहा है। इनफैक्ट अगर आप लो से देख लें जो बाजार का था पंद्रह एक सौ के आस और आप देखें तो हजार पॉइंट की रैली आ चुकी है।
हजार पॉइंट, करेक्ट।
अभी भी मूड माहौल अच्छा है, आज के लिए भी संकेत अच्छे हैं, तो ये मोमेंटम बरकरार रहेगा या फिर अब थोड़ा कंजेशन में बाजार आ सकता है?
वो आप कैसे ट्रेड करना चाहते हैं उस पर डिपेंड करता है। अगर आप डे टू डे ट्रेडर हैं और Skill ट्रेडर हैं, दोनों तरफ के ट्रेड करना जानते हैं, तो आपके लिए ऊपरी लेवल पर प्रॉफिट बुकिंग करने का वक्त भी आ रहा है, क्योंकि एक हज़ार पॉइंट की एक तरफा मूवी है दीप। अब तक जो भी हमने अठारह हजार छह सौ का हाई बनाकर बार बार जब जब करेक्शन देखे हैं, अच्छी खासी गिरावट है, उस गिरावट के बाद आमतौर पर हजार पॉइंट की रिकवरी के बाद बाजार रुकते हैं। अब हजार की रिकवरी का मतलब नौ सौ पे रुक जाए, ग्यारह सौ पे रुक जाए, वो कहना मुश्किल है।
वो अलग बात है। हाँ,
वो उस समय के लेवल्स इंपॉर्टेंट होते हैं, बट ब्रॉडली वो वो लेवल होते हैं जिसके आसपास आपको आकर बाजार रुकते हुए नजर आते हैं।
वो लेवल
और इस बार की जो रेंज निकल कर आ रही है ब्रॉडली पंद्रह दो सोलह दो सौ से सोलह तीन सौ के आसपास की रेंज होती है, जिसके आसपास रुकने चाहिए।
बिल्कुल
और यहाँ से पार करेंगे तो हम सोलह छह सौ सोलह सात सौ की रेंज पहुंचेंगे, वो लॉजिकल अगला लेवल होगा। तो सोलह दो सौ सोलह तीन सौ के आसपास हो सकता है थोड़ा बहुत रुके बाजार, और रुके तो कुछ गलत भी नहीं है। हजार पॉइंट और स्पेशली तीन दिनों में अच्छी तेजी दिखाने के बाद थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आए तो कोई हर्ज नहीं। अब इस प्रॉफिट बुकिंग वाले माहौल में या अगर आप आज फिर से डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट बढ़ जाते हैं, जो कि पूरी संभावना है, वो होना चाहिए, तो आपके पास दो ऑप्शन है। एक ये कि आप अपनी स्ट्रेटेजी क्लियर कट रखें बाय ऑन डिप्स की, क्योंकि आपको दो बड़े ब्रेकआउट मिल गए Nifty और Bank Nifty में। Nifty में पंद्रह आठ करेक्ट, और Bank Nifty पे तो अब मैं भूल ही गया, शायद तैंतीस तीन सौ के ऊपर की थी या जो भी है, जो अब याद नहीं आ रहा, आ, क्योंकि अब पैंतीस हजार के आसपास आ गए। सो I think दोनों ही आपको बढ़िया ब्रेकआउट मिले हैं, और उस ब्रेकआउट के ऊपर Nifty जो ट्रेड कर रहा है तो I think और Bank Nifty ट्रेड कर रहा है तो बाय ऑन डिप्स का मार्केट। तो अगर आप एक तरफा ट्रेड करना जानते हैं, इंतजार करें अच्छे सपोर्ट लेवल का, जहां मौका मिले जरूर खरीदना चाहिए। और वो सोलह हजार सोलह हजार पचास होता है, अब थोड़ा दूर है गैप से खुलने के बाद, ऐसे दूर नहीं है, गैप से खुलने के बाद फ्रेश खरीदारी की रेंज वहां बनती है।
थोड़ा दूर, राइट,
और अदरवाइज ट्रेडर हैं और ऊपर के लेवल पर अच्छा मौका अगर आपको कहीं दिखे तो वहां एक बार आप प्रॉफिट बुकिंग करके बेच के वापस भी खरीद सकते हैं। दोनों तरह के मौके हैं। सो I think थोड़ा सा इस हफ्ते आज आज तो गर्म रहेगा, मंडे से देखते हैं क्या होता है।
मंडे से देखते हैं क्या होता है।
हाँ हाँ। और वीकली एक्सपायरी कल आपकी निकल गई, थोड़े से मार्केट जो दो दिनों में ओवरबॉट हुए थे वो भी ऑलमोस्ट न्यूट्रल है, पोजीशंस कम है, तो ऐसी कोई खास दिक्कत वाली बात आज तो नहीं दिखती थी।
बिल्कुल।
लेकिन हाँ, <coughs> अगर ग्लोबल मार्केट से सपोर्ट नहीं दिया मंडे से तो थोड़ा यहाँ रुकने के लिए जगह ठीक है।
ओके,
और अगर रुककर अगर आप पंद्रह आठ सौ से सोलह हजार की रेंज वापस दिखा दे तो वहां से जो तेजी बनेगी वो बहुत बढ़िया होगी। वो आ, क्या होगी, एक वो आपको ये कंफर्मेशन दे देगी कि पंद्रह हजार दो सौ आपका बॉटम पक्का बन गया। दो, उस तेजी में जो आपको वापस से स्टॉक्स मिलेंगे वो ब्रॉडर मार्केट वाले मिलेंगे। अभी क्या है, Bank Nifty चला रहा है, ऑटो चला रहे हैं, करेक्ट, लेकिन तब आपको मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों का एक्शन बहुत जबरदस्त दिखेगा।
वो और वो चाहिए। अल्टीमेटली रिटेल का पैसा तो जब तक कैश मार्केट के स्टॉक्स नहीं चलेंगे कहाँ बनने वाला है?
कहाँ बनने वाला है?
करेक्ट।
एग्जैक्टली
ऑप्शंस में इतना वॉल्यूम होता है, ऑप्शंस में तो मजबूरी में करना पड़ता है, जिसको रोज करना ही है, कुछ ना कुछ तो करेगा आदमी आया है तो, <laughs> है ना, वैसा हाल है। बाकी कायदे से देखा जाए तो आमतौर पर रिटेल दो दो पांच हजार दस हजार रुपए की डिलीवरी का ट्रेड रोज करना चाहता है, थोड़ा बहुत पैसा बन गया ये या पोजिशनली कर लिया। सो वो चीजें जब तक वो कैश मार्केट के स्टॉक्स में रोटेशन प्राइस मूवमेंट नहीं आएगा तब तक उन्हें मजा नहीं आएगा, और वो मुझे लगता है तब होना चाहिए।
मजा नहीं आएगा।
अब उस करेक्शन में अब आप सोलह हजार तीन सौ, सोलह हजार तीन सौ पचास से चार सौ से घूमते हैं, सोलह हजार पे रुक जाते हैं, पंद्रह आठ सौ तक आते हैं, ये देखने की वाली बात है। अगर सोलह चार सौ हो गए तो आपके लिए सोलह हजार ही बेस हो गया, आप सोलह तीन सौ से घूम गए तो हो गए, हो सकता है पंद्रह आठ सौ सोलह हजार की रेंज में कहीं बेस बनाए। बट मेरे ख्याल से ओवरऑल सेटअप ठीक हो गया है, जो स्ट्रेस था वो निकल गया है, और अब आपको पता है कि चीजें और भी खराब हो सकती है, लेकिन उसके बावजूद बाजार का कॉन्फिडेंस अच्छा है। एक ही चीज है जो बाजार ने इस वक्त डिस्काउंट नहीं कर रखी, अगर किसी तरह की कोई नई ग्लोबल टेंशन आ जाए, लड़ाई झगड़े वाली,
बिल्कुल, वो हमें नहीं पता,
वो नहीं पता। बाकी बाकी बाजार इन्फ्लेशन और इंटरेस्ट रेट को लेकर काफी हद तक सेट हो चुके हैं,
सेट हो चुके हैं, तो वो वो प्राइस इन हो गया है।
वो हो चुका है।
अच्छा।